हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं देवेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हम सभी मिले हैं तो एक बहुत अच्छा और बहुत सुनहरा अवसर है और एक बहुत ही आकर्षक, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। आज का दिन दोस्तों, यानी पाँच जून, इसको world environment day, विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस अवसर पर हम दोनों को, हम सभी को रूबरू होने का मौका मिला है और इस विषय के ऊपर कुछ चर्चा करने का आज हम सभी के पास समय भी है, मौका भी है। तो world environment day शुरू करने से पहले आप सभी को विश्व पर्यावरण दिवस यानी world environment day की हार्दिक शुभकामनाएँ, बहुत बहुत शुभकामनाएँ। लेकिन दोस्तों, ये दिन है क्या, आइए इसके बारे में कुछ जानते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस, ये जो दिन है पाँच जून, इस दिन को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ये कौन डिसाइड करता है कि हम इसको विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाएं या नहीं? तो ये हमारी एक संस्था है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, unitednations. इसने ऐसा डिसाइड किया है पूरे सभी विश्व के देशों की सहमति के साथ कि पाँच जून का जो दिन है इसको हम world environment day, विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाएंगे। और हर साल, हर साल ये कुछ ना कुछ एक थीम डिसाइड करते हैं, जिस थीम को लेकर ये विश्व पर्यावरण दिवस यानी world environment day के दिन जो भी काम करना है उसे करते हैं। तो इस साल यानी 2021, 2021 की जो थीम है वो हमारी है ecosystemrestoration. अब सबसे पहली बात, किसी भी विषय के बारे में जब हम, किसी भी टॉपिक के बारे में जब हम चर्चा करते हैं, बात करते हैं, तो सबसे पहले वो टॉपिक क्या है ये जानना, उसकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन होना हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो ये जो दिन है विश्व पर्यावरण दिवस, ये पहली बार कब मनाया गया? पाँच जून 1974, फिफ्थ ऑफ जून 1974। 1974 को अमेरिका के अंदर जो एक ऑर्गेनाइजेशन है unitednations, इन्होंने ऐसा डिसाइड किया कि हम पाँच जून को, पाँच जून को हर साल विश्व पर्यावरण दिवस यानी world environment day के रूप में मनाएंगे। और उस साल 1974 के अंदर जो थीम रखा गया world environment day का, वो था ओनली वन अर्थ।
अब इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, कई सौ देशों का इसको सपोर्ट है, तो इन्होंने बिना वजह इसे स्टार्ट नहीं किया होगा। तो इसका एम क्या था? दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 1950 से पहले पहले 1950 से पहले पहले हमारे आसपास का जो नेचर है, जो एनवायरनमेंट है, वो बहुत अलग था। हमारे पास बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज थे, लेकिन ह्यूमन बीइंग, आदमी, इंसान, ये एक ऐसा प्राणी है जिसने अपने लालच के कारण इन रिसोर्सेज को इनफाइनाइट लेवल तक यूज़ कर लिया है। मतलब उसकी कोई लिमिटेशंस नहीं है। अपनी ग्रीड को सेटिस्फाई करने के लिए इसने हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे पर्यावरण को जो नुकसान पहुंचाया, उस नुकसान को देखते हुए पूरे विश्व के अंदर लोगों में जागरूकता फैलाना बहुत ज़रूरी था। तो इसीलिए यूएन ने ऐसा डिसाइड किया कि हम 5 जून 1974 से 5 जून 1974 से हर साल इस दिन को world environment day के रूप में मनाएँगे और विश्व के जो सभी लोग हैं, सभी व्यक्ति हैं, उनके अंदर हम अवेयरनेस लाएँगे एनवायरनमेंट के प्रति कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं। डोंट्स एंड डूज़ ये सभी हम लोगों के अंदर पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और इसको किसने एस्टेब्लिश किया इस दिन को? यूनाइटेड नेशंस ने। अब इन्होंने इसके अंदर क्या-क्या इशू उठाए, क्यों इस दिन को मनाने की इनको ज़रूरत पड़ी? तो दोस्तों, इसमें सबसे पहला जो इशू है वो था पॉल्यूशन। हमारे आसपास बहुत तरह के पॉल्यूशन का लेवल बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ रहा है, जैसे air pollution, water pollution, soil pollution. इन सभी पॉल्यूशन को मद्देनज़र रखते हुए वर्ल्ड यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा डिसाइड किया कि हम इस दिन अवेयरनेस लाएँगे लोगों में पॉल्यूशन के प्रति। ग्लोबल वार्मिंग जो हमारे इकोसिस्टम का, हमारे बायोडाइवर्सिटी का लगातार टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है, इसके लिए बढ़ते हुए इंडस्ट्रियलाइजेशन के को सही तरीके से बढ़ाने के लिए और हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है जहां हम रहते हैं इसे बचाने के लिए इन इश्यूज़ को, इन मुद्दों को यूनाइटेड नेशंस ने पूरी दुनिया के सामने उठाया। अब ये करने की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी? यूनाइटेड नेशंस को world environment day मनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? दोस्तों, इसका बहुत सीधा सीधा रीज़न है कि हम लोग जो हमारे पर्यावरण के साथ, हमारे एनवायरनमेंट के साथ खिलवाड़ कर रहे थे, उसकी वजह से आज पृथ्वी की जो हालत है, आज अर्थ की जो हालत है, आज हमारे एनवायरनमेंट की जो हालत है, उसकी वजह से दुनिया को मजबूर होना पड़ा ऐसी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए जो इस बारे में सोच सके।
अगर हम देखें कि हमने दुनिया के साथ क्या किया है, what have we done, तो देखिए दोस्तों हमने क्या किया है। हमने पूरे आकाश को धुएँ से भर दिया है। हमने पेड़ों पर पत्तों की जगह प्लास्टिक को टांग दिया है। और हमने क्या किया है, हमारे जो जंगल थे, जो हमारे लिए तो जंगल थे लेकिन कुछ जानवरों के लिए उनके रहने का घर था, उसको हमने तबाह कर दिया है। किस लिए? अपने लालच के लिए, अपनी अननेसेसरी नीड्स को पूरा करने के लिए। और हमने क्या किया है, पानी, जिसके बिना जीवित रहना, ज़िंदा रहना हमारे लिए असंभव है, इम्पॉसिबल है, उस पानी के जो सोर्सेस थे, ओशंस, रिवर्स, उन सबको हमने प्लास्टिक से भर दिया है। ये सब हमने ही किया है और किसी ने नहीं किया। और हमने क्या किया है, हमारे जो जंगल थे वो जलकर राख हो चुके हैं। हमारी जो फसलों के अवशेष बचते हैं, जो लेफ्ट ओवर बचते हैं, उसको हम जलाते हैं, जिससे हमारा एनवायरनमेंट और ज़्यादा पॉल्यूटेड होता है। क्या कर रहे हैं हम? हम अपने एनवायरनमेंट में पॉइजनस गैसेस डाल रहे हैं। और हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, हम प्लास्टिक का यूज़ कर रहे हैं। आप तो प्लास्टिक को यूज़ करके थ्रू आउट कर देते हैं, लेकिन क्या होता है, आपके पास गार्बेज कलेक्टर आता है, उसको ले जाकर कहाँ डाल देता है हमें नहीं पता। दोस्तों वो उसको ओशंस में डालते हैं और ओशंस में जो हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, जो हमारे साथी हैं, उनके साथ आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि क्या-क्या होता है। उनको नहीं पता कि प्लास्टिक खाना उनके लिए हानिकारक है या नहीं, लेकिन फिर भी वो इसका शिकार बनते हैं। और दोस्तों इस सब का ज़िम्मेवार कौन है? तो हम सभी हैं। और हम क्या कर रहे हैं, हमारे जो ग्लेशियर्स हैं उनको ख़त्म करने में हम बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं। एक पिक्चर आप देख सकते हैं कि 2008 से 2018 ग्लेशियर्स जैसे दुनिया से गायब होते दिखाई दे रहे हैं। और हमने अपनी पृथ्वी के साथ क्या कर दिया है, एक हरी भरी रंग बिरंगी पृथ्वी को हमने उजाड़ भूमि बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। लगातार हम उस ओर बढ़ रहे हैं, हम उसके लिए दिन रात काम कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा प्लास्टिक हम यूज़ कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कचरा हम जला रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट मटेरियल हम थ्रू आउट करते हैं हमारे एनवायरनमेंट में। तो हम देख सकते हैं कि हमने हमारे पृथ्वी के साथ, हमारी माँ के साथ, हमारी मदर अर्थ के साथ हमने क्या किया है। इसीलिए जो यूनाइटेड नेशंस है उसने ऐसा डिसाइड किया कि अगर और कोई नहीं तो हम खुद लोगों को अवेयर करेंगे कि वो इन सब चीज़ों को कम करें, इन सब चीज़ों को बढ़ावा ना दें। दोस्तों आप सोच सकते हैं ऐसा क्यों हुआ?
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पुराने समय में ये जो लास्ट हंड्रेड और टू हंड्रेड ईयर्स गए हैं, इसमें हमको ऐसा लगता था कि पेड़ जो हैं, ट्रीज़ जो हैं, फॉरेस्ट जो हैं, वो हमारे इस्तेमाल के लिए बने हैं सिर्फ, और उनका कोई यूज़ नहीं है। हमको क्या लगता था दोस्तों कि ये जो पेड़ हैं, ये जो पौधे हैं, ये अलाइव हैं या डेड हैं, ये जीवित हैं या मरे हुए हैं, हमको उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हमको सिर्फ उसमें से फ्रूट्स चाहिए, हमको सिर्फ फर्नीचर बनाने के लिए उसमें से लकड़ी चाहिए, धूप के टाइम पे हमको उसके नीचे पार्क करने के लिए गाड़ी चाहिए कि उसकी छाँव हमें चाहिए, हमें इससे मतलब नहीं है। लेकिन अगर हम इस चीज़ को सोचने की कोशिश करें कि ये जो पेड़ हैं ये वेदर they are alive और they are dead, वो जीवित हैं या मृत हैं, तो काफ़ी लंबे समय तक हम उनको मृत ही समझते आए हैं। लेकिन हमारे यहाँ पर एक साइंटिस्ट हुए जिनका नाम था जगदीश चंद्र बोस। अठारह सौ अट्ठावन के अंदर इनका जन्म हुआ था और 1937 तक इन्होंने विश्व को बहुत सी बहुमूल्य और अनमोल भेंट दी। दोस्तों, इन्होंने ये प्रूव करके दिखाया था, क्योंकि ये जो दुनिया है ये सिर्फ बात से नहीं, ये प्रूफ पे विश्वास करती है। तो इन्होंने साइंटिफिकली प्रूव करके दिखाया था कि हमारे जो प्लांट्स हैं वो लिविंग हैं और वो ग्रो करते हैं। कैसे दोस्तों? इन्होंने एक इंस्ट्रूमेंट बनाया था, एक डिवाइस बनाई थी जिसको क्रेस्कोग्राफ बोला जाता था। और वो डिवाइस क्या करती थी, प्लांट्स की जो ग्रोथ है उसको मेज़र करती थी। तो इनकी वजह से दुनिया ये मानने लगी कि हाँ, प्लांट्स में भी जान है, प्लांट्स भी जीवित हैं। तो दोस्तों, अगर जीवित हैं तो फिर वो वही सब चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं जो एक जीवित प्राणी, एक इंसान दूसरे इंसान से करता है। हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि लोग हमें प्यार करें। और हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि लोग हमारी देखभाल करें, हमारे साथ बात करें। तो दोस्तों, प्लांट्स भी यही चाहते हैं कि कोई उन्हें प्यार करे, उनका ख्याल रखे, उनके साथ बातें करे। साइंटिफिकली एक चीज़ प्रूव की गई है कि अगर हम एक ही टाइम पे दो प्लांट्स को प्लांट करते हैं, उनको लगाते हैं, उनको छोटे रूप में हम धरती में लगाते हैं, तो दो के साथ अगर हम अलग-अलग व्यवहार करें, अलग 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 बिहेवियर करें, कि जैसे एक को तो हम प्यार से सहलाएं, उसे पानी दें, उसके साथ बातें करें, और दूसरे के साथ हम उसको इग्नोर करें, हम उसको बुरी बुरी बातें बोलें, तो उनमें से जिस प्लांट के साथ हम अच्छे से बात करते हैं वो जल्दी ग्रो करता है और वो ज़्यादा ग्रो करता है। That means plants also have feelings.
ये फीलिंग्स सभी लोगों में प्लांट्स के लिए जाग सकें, इसी बात के लिए जो world environment day है दोस्तों वो मनाया जाता है। आज का जो दिन है वो सीखने का है। किससे सीखने का है? प्लांट से सीखने का है। हम सभी इंसान जो हैं, हमारी एक आदत रहती है, लेना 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 लेना। जहाँ से भी हमें कुछ मिलता है बस हम ले लेते हैं। और जो प्लांट्स हैं वो बिल्कुल इसके अपोजिट हैं। उन्होंने जीवन में कुछ लेना सीखा ही नहीं है, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ देना सीखा है। अगर वो हरे भरे होंगे तो आने जाने वाले को छाँव देंगे, अगर उनके ऊपर फ्रूट्स आएँगे तो वो भी, पेड़ तो कभी खाता नहीं है, तो वो कौन खाएगा? वो हम लोग खाएँगे। अगर वो सूख जाएँगे तो सूखने के बाद वो हमें अपनी लकड़ी दे के जाएँगे। तो ये जो चैरिटी है, ये जो परोपकार की भावना है, ये हमें प्लांट से सीखनी चाहिए कि अगर हम इस धरती पर आए हैं तो इस धरती पर सिर्फ इंसानों का हक नहीं है। There are many other creatures on the earth जिनके, जिनको समान अधिकार है इस पृथ्वी पर रहने का, इस पृथ्वी के सोर्सेज को यूज़ करने का। लेकिन इंसान हमेशा ऐसा समझता है कि इस अर्थ पर, इस धरती पर जितने भी सोर्सेज हैं वो सिर्फ उसके लिए बने हैं। तो आज का दिन है आ, कुछ ना लेकर कुछ देना, ये सीखने का। क्या देना? तो हमें इस धरती को एक प्लांट देना है। हर साल, हर साल जो बड़ा होगा, बड़े होकर इस अर्थ को बचाएगा, क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। There is no planet B for us on this universe. हमारे पास एक ही धरती है, इसी को हमें बचाना है, इसी की हमें देखभाल करनी है। और जैसे आज बहुत सारे एनिमल्स हैं ना, बहुत सारी स्पीशीज़ हैं जो बहुत रेयर हो गई थी, जैसे टाइगर्स बहुत कम हो गए थे, तो सेव टाइगर्स ऐसा हमने एक मूवमेंट चलाया था। तो हमें प्लांट्स को कभी रेयर नहीं होने देना। यही बात हमें हर साल world environment day पर खुद भी याद करनी है और दूसरों को भी याद करानी है। अब आज world environment day है तो सभी बहुत बड़ी-बड़ी बातें करेंगे। बातें करने वाले बहुत हैं, क्रिटिक बहुत हैं, उसके बारे में चर्चा करने वाले उससे कम हैं, लेकिन जो डूअर हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, जो कुछ कर सकते हैं, वो लोग बहुत कम हैं, मिनिमम परसेंटेज में हैं। तो आप और हम सभी मिलकर आज के दिन एक संकल्प कर सकते हैं, एक प्रॉमिस कर सकते हैं कि अगर हम कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम हम हर साल एक छोटा पेड़ लगाएँगे। हम कम से कम दो साल तक उसकी देखभाल करेंगे। दो साल तक अगर हम उसकी देखभाल करते हैं तो उसके बाद पूरी लाइफ वो अपने आप सरवाइव कर सकता है, लेकिन दो साल, वो दो साल हम उसकी देखभाल करेंगे।
हम कम से कम प्लास्टिक का यूज़ करेंगे। घर से बाहर जब जाएँगे तो अपना बैग साथ लेके जाएँगे जिसमें हम कुछ सामान लेके आएँ। ये हम कर सकते हैं। तो हमें कौन सी लाइन में रहना है दोस्तों? हमें क्रिटिक की लाइन में नहीं रहना है, हमें सिर्फ टॉकर की लाइन में भी नहीं रहना है, हमें डूअर बनना है। और ऐसे डूअर हम बनेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। अब कई बार ऐसा आता है कि हम तो पेड़ कभी काटते ही नहीं हैं, हम तो कभी प्लास्टिक का वेस्ट डालते ही नहीं है, तो हम क्या करें, हम क्यों सफाई करें? तो दोस्तों, ये गार्बेज हमारा नहीं है, लेकिन ये प्लानट हमारा है। तो इसको बचाना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? इसको बचाना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इसीलिए आज के दिन हम मदर अर्थ से, अपनी धरती माँ से एक प्रॉमिस करेंगे कि हम कभी बन पाए तो सॉल्यूशन बनेंगे, पॉल्यूशन का कारण कभी नहीं बनेंगे। Be the solution not the pollution. और ऐसा नहीं है कि हम जो डिसाइड करते हैं वो हम नहीं कर सकते। कोरोना कितनी भयंकर महामारी है, लेकिन इसको भी हम हराने के लिए डे बाय डे स्टेप्स उठा रहे हैं और सक्सेस अचीव कर रहे हैं। तो together we can create a better world, ऐसा हमें विश्वास है। और इंसान अगर चाहे तो कुछ भी कर सकता है। तो इस विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर, world environment day के मौके पर हम सभी एक प्रॉमिस करते हैं कि इस साल एक पेड़ ज़रूर लगाएँगे और एक से दो साल तक उसकी देखभाल करेंगे। ऐसा अगर हम करते हैं तो चाहे हम क्वांटिटी में कम हो, लेकिन हम एक क्वालिटी बनेंगे। तो इस सोच के साथ इस मौके पर सभी को विश्व पर्यावरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस दिन पर हम क्रिटिक की लाइन में भी नहीं रहेंगे, हम सिर्फ टॉकर की लाइन में भी नहीं रहेंगे, हम एक डूअर बनेंगे। Thank you very much.